नमस्कार, Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस नई पहल के जरिए हम रोज की खबरों में से कुछ सवाल बनाएंगे और उन्हें यहाँ डिस्कस करेंगे। ये वैसे सवाल होंगे जो UPSC में कई बार सीधे पूछ लिए जाते हैं या फिर कथन के रूप में पूछे जाते हैं। इसके अलावा state PCS, IAS, SSC, bank PO, railway, UGC NET, CDS, CAPF और एनडीए जैसी परीक्षाओं में ये सीधे-सीधे सवाल पूछ लिए जाते हैं। आज के सेशन की शुरुआत करते हैं कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ। कल हमने आपसे पूछा था, केंद्र सरकार ने LTTE पर प्रतिबंध को कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया है? ए दो वर्ष, बी तीन वर्ष, सी पांच वर्ष, डी दस वर्ष। केंद्र सरकार ने लिट्टे पर लगे प्रतिबंध की अवधि पांच साल के लिए बढ़ा दी है। आपको बता दें कि लिट्टे का पूरा नाम Liberation Tigers of Tamil Eelam यानी LTTE है। यह प्रतिबंध गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ की धारा तीन की उपधारा एक और तीन के तहत बढ़ाया गया है। इसके तहत जारी अधिसूचना में कहा गया है कि लिट्टे की लगातार हिंसक और विघटनकारी गतिविधियां भारत की अखंडता और संप्रभुता के लिए नुकसानदेह हैं। तो कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन सी यानी पांच वर्ष। अब देखते हैं आज का पहला सवाल। देश के किस शहर में भारतीय नौसेना के सेवा चयन बोर्ड का उद्घाटन किया गया है? A Kolkata, B Murshidabad, C Varanasi या डी पटना। हाल ही में भारतीय नौसेना के सेवा चयन बोर्ड यानी एसएसबी का उद्घाटन कोलकाता में किया गया। इसका उद्घाटन नौसेना प्रमुख एडमिरल सुनील लांबा ने कोलकाता के पास स्थित डायमंड हार्बर में किया। यह नौसेना का पांचवां सेवा चयन बोर्ड है, जबकि पूर्वी भारत का पहला एसएसबी है। इसके अलावा अन्य बोर्ड भोपाल, बेंगलुरु, विशाखापट्टनम और कोयम्बटूर में हैं। तो प्रश्न एक का सही जवाब होगा ऑप्शन ए कोलकाता। प्रश्न दो, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस आतंकी संगठन पर प्रतिबंध लगाया है? A Hizbul Mujahideen, B ISIS-K, C Indian Mujahideen या डी लश्कर ए तैयबा। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने आईएसआईएस के यानी आईएसआईएस खुरासान नाम के आतंकवादी संगठन पर प्रतिबंध लगाया है। आईएसआईएस के आईएसआईएस का एक सहयोगी संगठन है। इस प्रतिबंध के साथ ही यह संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा प्रतिबंधित किया जाने वाला पहला आईएसआईएस सहयोगी संगठन बन गया है। आपको बता दें कि आईएसआईएस के पर यह प्रतिबंध यूएनएससी यानी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अलकायदा प्रतिबंध समिति यानी बारह सौ सड़सठ समिति ने लगाया है। तो प्रश्न दो का सही जवाब होगा ऑप्शन बी आईएसआईएस के। प्रश्न तीन, सिडबी ने डिजिटल ऋण को बढ़ावा देने के मकसद से किस कंपनी के लिए एक पायलट योजना लॉन्च की है? A fintech NBFCs, B P to P lending, C I L and F S या डी इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड। हाल ही में सिडबी ने डिजिटल ऋण को बढ़ावा देने के मकसद से फिनटेक एनबीएफसीज के लिए एक पायलट योजना लॉन्च की है। इस योजना के जरिए छोटे व्यवसायों और आय सृजन करने वाली अन्य गतिविधियों के वित्त पोषण में लगे नए पुराने फिनटेक एनबीएफसी को 10 करोड़ तक की वित्तीय सहायता को बढ़ाए जाने की बात कही गई है। आपको बता दें कि फिनटेक एनबीएफसी डिजिटल लोन कंपनियां हैं। ये सूचना प्रौद्योगिकी का लाभ उठाकर तेज और सुविधाजनक वित्त पोषण उपलब्ध कराती हैं। अगर सिडबी की बात करें तो इसकी स्थापना 1990 में पार्लियामेंट के एक एक्ट के तहत की गई थी। सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम यानी एमएसएमई क्षेत्र को बढ़ावा देने के साथ-साथ वित्त पोषण और विकास के लिए मुख्य वित्तीय संस्थान के रूप में कार्य करने के लिए इसे स्थापित किया गया था। तो प्रश्न तीन का सही जवाब होगा ऑप्शन ए फिनटेक एनबीएफसीज। प्रश्न चार, नमामि गंगे कार्यक्रम के तहत किस राज्य में गंगा जलग्रहण क्षेत्र में दस हजार रुद्राक्ष के पेड़ लगाने का लक्ष्य रखा गया है? A Uttar Pradesh, B Bihar, C Uttarakhand या डी पश्चिम बंगाल। नमामि गंगे कार्यक्रम के तहत उत्तराखंड राज्य में गंगा जल ग्रहण क्षेत्र में दस हजार रुद्राक्ष के पेड़ लगाने का लक्ष्य रखा गया है। कॉरपोरेट सामाजिक दायित्व की एक पहल के रूप में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन, एचसीएल फाउंडेशन और इंटेक के बीच एक त्रिपक्षीय सहमति पत्र यानी एमओयू पर हस्ताक्षर हुए हैं। इसके तहत इतनी बड़ी तादाद में रुद्राक्ष के पेड़ लगाए जाएंगे। ये पेड़ उत्तराखंड में गंगा नदी के जलग्रहण क्षेत्र में स्थानीय समुदाय और अन्य हितधारकों के सहयोग से लगाए जाएंगे। इससे स्थानीय लोगों को रोजगार भी मिलेगा। गंगा नदी के कल्याण के लिए भारत सरकार के जल संसाधन, नदी विकास एवं गंगा पुनरुद्धार मंत्रालय के तहत national mission for clean Ganga का क्रियान्वयन किया जा रहा है।
तो प्रश्न चार का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, उत्तराखंड। प्रश्न पांच, राजस्थान के किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय सेना स्काउट मास्टर्स प्रतियोगिता 2019 का आयोजन किया जाएगा? A Jaipur, B Jaisalmer, C Sariska या डी अलवर। राजस्थान के जैसलमेर में कोणार्क कोर के तत्वाधान में अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेलों के हिस्से के रूप में अंतर्राष्ट्रीय सेना स्काउट मास्टर्स प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। यह आयोजन 24 जुलाई से 17 अगस्त 2019 तक किया जाएगा। इंटरनेशनल आर्मी स्काउट मास्टर्स प्रतियोगिता पांच चरणों में आयोजित की जाएगी। इसमें रूस सहित आठ देशों की मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री स्काउट टीमें भाग लेंगी। इस दौरान छद्म युद्ध परिदृश्यों में टैंकों और बख्तरबंद गाड़ियों वाले स्काउट्स के समग्र कौशल का परीक्षण किया जाएगा। इनके युद्ध कौशल को अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधीशों के पैनल द्वारा परखा जाएगा। रूस अंतर्राष्ट्रीय सेना खेलों का संस्थापक सदस्य है। भारत पहली बार अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेलों के हिस्से के रूप में सेना स्काउट मास्टर्स प्रतियोगिता का आयोजन कर रहा है। साथ ही पहली बार कोई भारतीय टीम इस प्रतियोगिता में हिस्सा ले रही है। तो प्रश्न पांच का सही जवाब होगा ऑप्शन बी, जैसलमेर। प्रश्न छह, हाल ही में किस देश ने प्राथमिक स्कूलों में हेड स्कार्फ पर प्रतिबंध लगाने वाले कानून को मंजूरी दी है? A Austria, B Spain, C Ireland या डी टर्की। हाल ही में ऑस्ट्रिया ने प्राथमिक स्कूलों में हेड स्कार्फ पर प्रतिबंध लगाने के लिए एक कानून को मंजूरी दी है। इस कानून से मुख्य रूप से इस्लामिक लड़कियों द्वारा पहने जाने वाले स्कार्फ या हिजाब को प्रतिबंधित किया गया है। इस कानून में सिख धर्मावलंबियों द्वारा सिर पर पहने जाने वाले पटका और यहूदियों द्वारा पहने जाने वाले किप्पा को छूट दी गई है। इस कानून का प्रस्ताव ऑस्ट्रिया की सत्तारूढ़ दक्षिणपंथी सरकार द्वारा लाया गया था। तो प्रश्न छह का सही जवाब होगा ऑप्शन ए, ऑस्ट्रिया। प्रश्न सात, हाल ही में भारत द्वारा Christ Church call to action समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। इस समझौते का क्या उद्देश्य है? ए, चरमपंथियों द्वारा इंटरनेट के दुरुपयोग को रोकना। बी, खेलों के आयोजन को सुनिश्चित करना। सी, शिक्षा के क्षेत्र में निवेश करना। या डी, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को मजबूत करना। हाल ही में भारत ने उग्रवादियों द्वारा इंटरनेट के दुरुपयोग को रोकने वाले Christ Church call to action समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता 15 मार्च को न्यूजीलैंड में हुए आतंकी हमले के मद्देनजर किया गया है।
इस समझौते के लिए मीटिंग का आयोजन पेरिस में किया गया था। इस बैठक में समझौते के सत्रह हस्ताक्षरकर्ता देशों के प्रतिनिधियों के अलावा माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, ट्विटर, फेसबुक और अमेज़न जैसी दिग्गज ऑनलाइन कंपनियों के प्रतिनिधियों ने भी भाग लिया था। क्राइस्ट चर्च कॉल सरकारों और टेक कंपनियों द्वारा किया गया एक स्वैच्छिक समझौता है। इसका मकसद चरमपंथी कंटेंट से निपटने के प्रयासों को बढ़ावा देना है। तो प्रश्न सात का सही जवाब होगा ऑप्शन ए, चरमपंथियों द्वारा इंटरनेट के दुरुपयोग को रोकना। प्रश्न आठ, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने साइबर हमले की आशंका के चलते राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? ए चीन, बी उत्तरी कोरिया, सी फ्रांस या डी संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने देश में साइबर हमले की आशंका के चलते राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है। इस इमरजेंसी की घोषणा उन्होंने एक कार्यकारी आदेश के माध्यम से की। इस आदेश द्वारा अमेरिका की टेलीकॉम कंपनियों को विदेशी टेलीकॉम कंपनियों की सेवाओं का इस्तेमाल करने से प्रतिबंधित किया गया है। इस आदेश में कहा गया है कि राष्ट्रीय सुरक्षा को विदेशी टेलीकॉम सेवाओं से खतरा है। ऐसा माना जा रहा है कि चीनी टेलीकॉम कंपनियों से साइबर खतरे की आशंका के चलते ये कदम उठाया गया है। तो प्रश्न आठ का सही जवाब होगा ऑप्शन डी, संयुक्त राज्य अमेरिका। प्रश्न नौ, भारत के कुल निर्यात में अप्रैल महीने में कितनी वृद्धि दर्ज की गई है? ए 2.34 परसेंट, बी 1.34 परसेंट, सी 2.43 परसेंट या डी 1.43 परसेंट। भारत के कुल निर्यात में अप्रैल महीने में एक दशमलव तीन चार प्रतिशत का इजाफा हुआ है। हाल ही में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने भारत के निर्यात के संदर्भ में आंकड़े जारी किए हैं। इन आंकड़ों के मुताबिक वर्ष 2019 के अप्रैल माह में भारत का कुल निर्यात एक दशमलव तीन चार प्रतिशत की सकारात्मक वृद्धि के साथ लगभग 44 बिलियन अमेरिकी डॉलर होने का अनुमान है। वहीं अप्रैल 2019 में कुल आयात लगभग तिरपन बिलियन डॉलर होने का अनुमान है। यह 2018 की इसी अवधि की तुलना में 4.5 प्रतिशत की सकारात्मक वृद्धि दर्शाता है। पिछले महीने के लिए व्यापार और सेवाओं को एक साथ मिलाकर कुल व्यापार घाटा लगभग 9 बिलियन डॉलर अनुमानित है, जबकि पिछले साल इसी अवधि में यह लगभग 7 बिलियन डॉलर था। तो प्रश्न 9 का सही जवाब होगा ऑप्शन बी 1.34 परसेंट। प्रश्न 10, आज ही के दिन 70 साल पूरा करने वाले परमाणु खनिज अन्वेषण एवं अनुसंधान निदेशालय का मुख्यालय कहाँ है? ए चेन्नई, बी नई दिल्ली, सी हैदराबाद या डी विशाखापत्तनम। परमाणु खनिज अन्वेषण एवं अनुसंधान निदेशालय का मुख्यालय हैदराबाद में है। यह भारत सरकार के परमाणु ऊर्जा विभाग का अनुसंधान एवं विकास केंद्र है।
हाल ही में इस संगठन ने अपने अन्वेषण एवं शोध के 70 साल पूरे किए हैं। इस मौके पर आयोजित समारोह का उद्घाटन उपराष्ट्रपति सी वेंकैया नायडू जी ने किया। परमाणु खनिज अन्वेषण एवं अनुसंधान निदेशालय की स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को रेयर मिनरल सर्वे यूनिट के रूप में की गई थी। तब इसका मुख्यालय दिल्ली में था। 1974 में इसका मुख्यालय दिल्ली से हैदराबाद स्थानांतरित किया गया। इसकी स्थापना का मकसद देश में परमाणु कार्यक्रम के क्रियान्वयन के लिए जरूरी संसाधनों की खोज करना, पहचान करना और मूल्यांकन करना है। तो प्रश्न 10 का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, हैदराबाद। आइए अब नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। प्रश्न है, 16 मई को भारत के किस राज्य के स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है? Option A Himachal Pradesh, B Uttarakhand, C Nagaland या डी सिक्किम। आप इस सवाल का सही जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। कल कुछ नए सवालों और इस सवाल के सही जवाब के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। नमस्कार।